नमस्कार, मैं सुशील महापात्रा। WPL की ऑक्शन खत्म हो गई है। पांच टीम ने कुल 90 खिलाड़ियों को खरीदा, इसके लिए करीब 60 करोड़ खर्च किए गए। 90 में से 30 खिलाड़ी विदेशी हैं, जबकि 60 भारतीय खिलाड़ी हैं। सबसे पहले rcb की बात करते हैं। rcb के पास कुल 12 करोड़ थे। rcb ने 18 खिलाड़ियों को खरीदा, जिसमें से 6 विदेशी खिलाड़ी हैं। rcb की टीम काफी अच्छा लग रही है। इस टीम में Smriti Mandhana के साथ-साथ कई और बेहतरीन बल्लेबाज है। विस्फोटक बल्लेबाज ऋचा घोष, तेज गेंदबाज रेणुका सिंह और इसके साथ-साथ विदेशी खिलाड़ी भी शामिल है। ऑस्ट्रेलिया टीम के ऑलराउंडर एलिसे पेरी इस टीम में है। पेरी टी ट्वेंटी में 1500 से भी ज्यादा रन बना चुकी है और 120 विकेट ले चुकी है। टी ट्वेंटी में पेरी के नाम 7 अर्धशतक शामिल है और पेरी 4 बार 4 से ज्यादा विकेट ले चुकी है। न्यूजीलैंड टीम के ऑलराउंडर सोफी डिवाइन rcb टीम में शामिल है। सोफी एक बहुत अच्छा ऑलराउंडर है। सोफी 3000 के करीब रन बना चुकी है। टी ट्वेंटी में सोफी की औसत 30 के करीब है, जबकि स्ट्राइक रेट 121 है, जो महिला क्रिकेट में बहुत अच्छी मानी जाती है। सोफी टी ट्वेंटी में 110 विकेट ले चुकी है। rcb टीम में इंग्लैंड के पूर्व कप्तान और मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज हैदर नाइट भी शामिल हैं। नाइट 1500 से भी ज्यादा रन बनाई है, कभी-कभी गेंदबाजी भी कर लेती है। नाइट के नाम 17 अर्धशतक और एक शतक शामिल है। साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी वैन निका को रॉयल चैलेंजर बैंगलोर ने खरीदा है और इसके लिए बैंगलोर को सिर्फ 30 लाख रुपया खर्च करना पड़ा, लेकिन निकर्क एक बहुत बेहतरीन ऑलराउंडर हैं। टी ट्वेंटी में निकर की औसत 28 से ज़्यादा है, जबकि 65 विकेट ले चुकी है। rcb ने ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज मेगन स्कॉट को खरीदा है। पहले राउंड में स्कॉट को किसी ने नहीं खरीदा, लेकिन दूसरे राउंड में बैंगलोर ने 30 लाख में खरीदा है। इस टीम में बल्लेबाज के साथ-साथ कई अच्छे ऑलराउंडर है। रेणुका सिंह और मेगन जैसे तेज गेंदबाज हैं, तो rcb एक परफेक्ट टीम की तरह दिखाई दे रही है। rcb के बाद दूसरी टीम जो मुझे सबसे अच्छी लगी वो है दिल्ली कैपिटल्स। दिल्ली कैपिटल में शेफाली वर्मा के साथ-साथ जेमिमा रॉड्रिग्स भी शामिल है। शेफाली सलामी बल्लेबाज है, विस्फोटक बल्लेबाजी करती है और जेमिमा एक अच्छा मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज है।
जेमिमा भारत के लिए फास्ट डाउन बल्लेबाजी करती है। पाकिस्तान के खिलाफ वर्ल्ड कप मैच में जेमिमा ने अर्धशतक लगाई थी। दिल्ली की मिडिल ऑर्डर बल्लेबाजी बहुत स्ट्रांग दिख रही है। दिल्ली के टीम में ऑस्ट्रेलिया के महिला टीम के कप्तान मैग लेनिंग भी शामिल है, जो टॉप मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज है। टी ट्वेंटी में मैग लेनिंग की औसत 36 से ज़्यादा है। टी ट्वेंटी में वो दो शतक लगा चुकी है, जबकि 15 अर्धशतक उसके नाम है। दिल्ली के टीम में इंग्लैंड टीम के मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज एलिस कैप्सी भी है। एलिस रोज कैप्सी एक अच्छा बल्लेबाज है, इंग्लैंड के वर्ल्ड कप टीम की हिस्सा है। अभी कुछ दिन पहले आयरलैंड के खिलाफ मैच में कैप्सी ने सिर्फ 22 गेंदों में इक्यावन रन बनाई थी, जिसमें 10 चौके और एक छक्के शामिल था। टी ट्वेंटी में कैप्सी का औसत 33 से भी करीब है और स्ट्राइक रेट एक सौ उनतालीस के करीब है। साउथ अफ्रीका के ऑलराउंडर मैरिजन केप्स भी दिल्ली टीम में शामिल है। दिल्ली के बॉलिंग लाइनअप काफी अच्छी दिख रही है। राधा यादव, जेस जोनासेन, पूनम यादव जैसे स्पिन गेंदबाज हैं, जबकि अरुंधति रेड्डी, शिखा पांडे और तीता साधु जैसे मीडियम पेस गेंदबाज हैं। तीसरा सबसे अच्छी टीम गुजरात जियांट्स दिख रही है। गुजरात ने ज़्यादा पैसा विदेशी खिलाड़ियों पर खर्च की है। गुजरात की टीम में ऑस्ट्रेलिया के बेस्ट ऑलराउंडर एशले गार्डनर हैं। टी ट्वेंटी में गार्डनर के औसत 27 के करीब है, जबकि स्ट्राइक रेट 133 से ज़्यादा है। टी ट्वेंटी में गार्डनर 48 विकेट ले चुकी है। हाल ही में न्यूजीलैंड के खिलाफ वर्ल्ड कप मैच में गार्डनर ने 5 विकेट ली थी। इंग्लैंड के बल्लेबाज सोफिया डंकले और वेस्टइंडीज के पूर्व कप्तान और विस्फोटक बल्लेबाज डिएंड्रा डॉटिन गुजरात टीम में शामिल हैं। डॉटिन के नाम टी ट्वेंटी में सबसे तेज शतक मारने का रिकॉर्ड है। डॉटिन के नाम टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा छक्के मारने का रिकॉर्ड भी है। गुजरात टीम में ऑस्ट्रेलिया के सलामी बल्लेबाज बेथ मुनी भी शामिल है। टी ट्वेंटी में मुनी की औसत उनतालीस के करीब है, जबकि स्ट्राइक रेट 125 है। मुनी टी ट्वेंटी में 15 अर्धशतक और 2 शतक लगा चुकी है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो गुजरात की टीम में ऑस्ट्रेलिया के लेग स्पिनर जॉर्जिया वेयरहैम भी शामिल हैं। 2018 में जॉर्जिया ने ऑस्ट्रेलिया टीम में पहली लेग स्पिनर बनी। शेन वार्ने को अपना हीरो मानती है। गुजरात टीम में स्नेह राणा भी शामिल है। Sneha right arm off break गेंदबाज है, जरूरत पड़ने पर बल्लेबाजी भी कर लेती है। अब मुंबई टीम की बात करते हैं। मुंबई ने भारतीय महिला टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर को एक करोड़ अस्सी लाख में खरीदा है, लेकिन मुंबई टीम ने सबसे ज्यादा पैसा इंग्लैंड के ऑलराउंडर नताली सीबर को दिया है। मुंबई ने सीबर को तीन करोड़ बीस लाख में खरीदी है। सीवर WPL में दूसरी सबसे महंगा खिलाड़ी हैं।
सीवर टॉप ऑर्डर बल्लेबाज के साथ साथ मध्यम गति गेंदबाज भी हैं। इंग्लैंड की तरफ से टी ट्वेंटी में पहला हैट्रिक लेने का रिकॉर्ड सीवर के नाम है। टी ट्वेंटी में सीवर 25 की औसत से 2005 रन बना चुकी है, जबकि 78 विकेट भी ले चुकी है। मुंबई टीम में न्यूजीलैंड के शानदार खिलाड़ी एमेलिया केर शामिल है। एमेलिया के नाम एक दिवसीय मैच में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड है, यानी एक पारी में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड है। एक दिवसीय मैच में एमेलिया दोहरा शतक लगा चुकी है। चाहे पुरुष हो या महिला, कम उम्र में दोहरा शतक मामले में एमेलिया पहला स्थान पर है। उत्तर प्रदेश वॉरियर्स की टीम भी ठीक ठाक है। इस टीम में Deepti Sharma, ऑस्ट्रेलिया के ताहिला मैग्राथ, ग्रेस हैरिस जैसे ऑलराउंडर शामिल है। एलिसा हेली जैसे सलामी बल्लेबाज भी शामिल है। यूपी वॉरियर्स ने श्वेता शेरावत को भी 40 लाख में खरीदा है। श्वेता अंडर 19 वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा रन बनाई थी। श्वेता की औसत 90 से भी ज़्यादा थी। यूपी के टीम में इंग्लैंड के सबसे बेहतरीन स्पिन गेंदबाज सोफी एकल्स्टन भी शामिल हैं। तो इसी तरह सभी टीम ने लगभग अच्छे खिलाड़ियों की चयन की है और सबसे बड़ी बात है, जो सबसे अच्छी टीम लग रही है वो बैंगलोर है और इसके बाद दिल्ली कैपिटल्स है।